हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, government teacher बनने के लिए deled karne ke baad दोस्तों आपको और कौन-कौन से एग्जाम पास करने होंगे। जैसे आप अगर bihar में बीपीएससी प्राइमरी टीचर के एग्जाम देना चाहते हैं तो फिर आपको deled karne ke baad आपको कितना टाइम लगेगा, और बीपीएससी प्राइमरी टीचर के एग्जाम क्या आप deled करने के तुरंत बाद आप दे सकते हैं? क्या बीपीएससी bihar हो या उत्तर प्रदेश में जो है टीचर के सिलेक्शन के लिए सुपर टेट होता है, केंद्रीय स्तर पर मतलब केंद्रीय विद्यालय में केबीएस का एग्जाम होता है, दिल्ली में डी ट्रिपल एस बी का एग्जाम होता है, राजस्थान में रीट का एग्जाम होता है। तो आखिर इन सभी एग्जाम को आप कब दे सकते हैं? जैसे मान लीजिए आपका deled जो डिप्लोमा कोर्स है, ये प्राइमरी टीचर ट्रेनिंग के फील्ड में दो वर्ष का डिप्लोमा कोर्स होता है। जब आप इस कोर्स को कर लेते हैं तो आप टीचर बनने के लिए तो एलिजिबल हो ही जाते हैं, लेकिन आपको फाइनल सिलेक्शन के लिए और भी कई सारे एग्जाम पास करने होते हैं, और उसमें पास ही नहीं, उप-, उसमें आपको और भी अच्छे नंबर लाने होते हैं कट ऑफ के अकॉर्डिंग, और कट ऑफ लिस्ट में नाम आता है तभी आपका सिलेक्शन होता है, ठीक है ना। तो आखिर दोस्तों आप बीपीएससी bihar में प्राइमरी टीचर के एग्जाम कब दे सकते हैं, उत्तर प्रदेश में सुपर टेट के एग्जाम कब दे सकते हैं, केंद्रीय विद्यालय में केबीएस का, और इस तरीके से दिल्ली में डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम कब दे सकते हैं, कौन-कौन सा स्टूडेंट दे सकता है। जैसे मान लीजिए आप bihar से, तो क्या आप दिल्ली की, दिल्ली में डी ट्रिपल एस बी का एग्जाम दे सकते हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो क्या आपको कितना टाइम लगेगा, ये सभी आप ध्यान से देखिए। जब आप दोस्तों deled कोर्स में एडमिशन ले लेते हैं और जब आप सेकेंड ईयर में होते हैं, कहने का मतलब यह है जब आप फाइनल ईयर में होते हैं, तो उस टाइम पे दोस्तों, या फिर जब आपका deled कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद कभी भी आप जो है सीटेट का एग्जाम दे सकते हैं। अब दोस्तों सीटेट का एग्जाम क्यों होता है, तो देखिए सीटेट का जो ये एग्जाम है ना, ये दोस्तों सीबीएसई के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है central teacher, central teacher eligibility test. अब ये एग्जाम क्यों होता है, इसके पीछे रीजन ये है दोस्तों, बहुत सारे स्टेट्स ऐसे हैं ना जहां पर दोस्तों बहुत सारे बच्चे deled जेबीटी कोर्स जो है बिना मतलब कॉलेज गए ही कर लेते हैं, ठीक है ना, पैसे देकर। तो ऐसे में दोस्तों पहले सिलेक्शन का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। आज से देखिए, आज से अगर हम एक साल पहले कहें bihar में, तो bihar में क्या होता था, आपके इंटर मैट्रिक और दोस्तों आपने डिप्लोमा में और सीटेट में जो नंबर ला, लाए हैं उसी के आधार पर आपका मेरिट लिस्ट बनता था और आपका सिलेक्शन होता था। लेकिन अब क्या है, बीपीएससी का एग्जाम हो आ गया। वैसे ही अदर स्टेट्स में वैसे ही होता था, सुपर टेट और डी ट्रिपल एस बी, रीट ये सब एग्जाम नहीं होता था, पहले ऐसे ही होता था। लेकिन अगर हम आपको बताएं ना सीटेट से पहले क्या होता था, तो सीटेट से पहले तो दोस्तों आप विश्वास नहीं करेंगे, पहले सीटेट भी नहीं था, ये सीटेट 2011 में आया है। तो इससे पहले 2011 से पहले क्या होता था ना, बहुत सारे स्टूडेंट मतलब अपने नंबर बढ़ा लेते थे, ज़्यादा ज़्यादा नंबर पैसे देकर कर लेते थे, ठीक है ना। तो ऐसे में क्या होता था कि उनका सिलेक्शन हो जाता था, बाकी स्टूडेंट का नहीं हो पाता था। तो ऐसे में दोस्तों सीबीएसई ने जो है सीटेट लागू कर दिया, और जब सीटेट लागू हो गया तो इसमें पास होना जरूरी है। अब दोस्तों जो स्टूडेंट पास होता था, जिनके अच्छे नंबर आते थे, ठीक ना, तो ऐसे में फिर सीटेट का नंबर इंटर मैट्रिक और डिप्लोमा और सीटेट के नंबर के आधार पर जो है सिलेक्शन होता था। लेकिन दोस्तों अब सीटेट में भी धांधली होने लगा, आपने बहुत सारे खबरें सुने होंगे। तो फिर उसके बाद हर स्टेट्स में मतलब प्राइमरी टीचर हो या अपर प्राइमरी टीचर हो, उसमें सिलेक्शन के लिए जो है ना सरकार ने और भी एक एग्जाम ला दी है। जैसे बिहार में बीपीएससी प्राइमरी टीचर का एग्जाम हो गया, यूपी, यूपी में सुपर टेट हो गया, राजस्थान में रीट, दिल्ली में डिजिटल प्लस, केंद्रीय स्तर पर केबीएस हो गया। अब उसमें आपके जो नंबर आएंगे उसमें और उसके आधार पर आपका जो कट ऑफ लिस्ट तैयार, तैयार किया जाएगा और उसके अंदर अगर आपका नाम आता है तभी आपका सिलेक्शन होगा। तो सीटेट एग्जाम आप deled second year final year में देकर आप क्लियर कर सकते हैं। और इसमें कुछ नहीं है, इसमें क्लास एट लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना। बोला जाता है पांच लेवल के आते हैं, लेकिन क्वेश्चंस का लेवल क्लास एट लेवल का होता है, जिसमें हिंदी के तीस क्वेश्चन। अब जो deled कोर्स में आप पढ़ते हैं ना, deled कोर्स में जो आप पढ़ते हैं उसमें क्या है कि पंद्रह क्वेश्चन तो आपका ग्रामर से आएगा, पंद्रह और पंद्रह जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये दोस्तों आप deled कोर्स के दौरान आप जो पढ़ते हैं टीचिंग रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं। इसी तरीके से मत-, मतलब पैडागोजी बोलते हैं उसको, ठीक है ना। इसी तरीके से इंग्लिश में पंद्रह क्वेश्चन आपके पैसेज के आते हैं, मतलब पैसेज में ग्रामर मिक्स होता है, और पंद्रह क्वेश्चन आपके पैडागोजी के आते हैं। इस तरीके से मैथ में भी पंद्रह क्वेश्चन पैडागोजी के होते हैं और पंद्रह क्वेश्चन आपका न्यूमेरिकल होता है। अब पैडागोजी में क्या है ना, मतलब इसमें जो है क्वेश्चंस जो है ये थ्योरी बेस पे होंगे। जैसे आपसे पूछा जाएगा कि एक बच्चे को क्लास, मतलब एक फिफ्थ क्लास का बच्चा है, उसको आपको जो है ना टू डी और थ्री डी शेप्स पढ़ाने हैं, जैसे रेक्टेंगल, ट्रायंगल हो गया, क्यूब हो गया, तो किसके माध्यम से उसको अच्छे से समझ में आएगा? ब्लैक बोर्ड पर आप उसका आकार ड्रॉ कर दोगे या फिर एक मॉडल के थ्रू उसको समझाओगे, तो ये आपका वहाँ पर चिंतन चेक किया जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं, ठीक ना। ईवीएस में आपके वही सोशल स्टडी, इन्वायरमेंट स्टडी से सब मिक्स क्वेश्चन होते हैं, और चाइल्ड डेवलपमेंट में आपके बच्चे के विकास का प्रोसेस के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, विभिन्न चिंतक से पूछा जाता है। तो इसमें जो है ना देखिए पासिंग मार्क्स क्या है, तो आपको जो है ना अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो एक सौ पचास में से जो है आपको नब्बे लाना होता है, और बाकी कैटेगरी के लिए एटी टू पॉइंट फाइव मतलब एटी थ्री नंबर लाना होता है, ठीक ना। ये आपको पता चल गया। और ये एग्जाम जो है कई बार साल में दो बार, कई बार साल में एक बार भी होता है। देखिए अगर आप दोस्तों deled कोर्स के दौरान ही अपना सीटेट एग्जाम क्लियर कर लेते हैं, ठीक ना, तो उसके बाद जो है ना आपको फिर इनके लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। अगर आपने सीटेट पास नहीं कर रखा है तब आप जो है इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, आपको इसमें फॉर्म फिल करने का मौका नहीं मिलेगा, ठीक ना। तो कम से कम जो है ये आपका पास होना जरूरी है। बाकी तो प्रोसेस मैंने बता ही दिया क्यों लाया गया है। अभी यूपी में जैसे सुपर टेट निकलता है टीचर वैकेंसी के सिलेक्शन के लिए, ठीक ना, टीचर के सिलेक्शन के लिए, तो यूपी टेट या सी टेट दोनों में से कोई पास है तब आप सुपर टेट के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। बिहार टेट अगर आपका बी टेट भी क्लियर है तो भी आप बीपीएससी टीआरई के लिए जो एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक ना। लेकिन केवीएस दिल्ली में और केवीएस मतलब केंद्रीय विद्यालय में और दिल्ली के स्कूल में टीचर बनने के लिए आपका सी टेट क्लियर होना चाहिए, उसके बाद आप इस एग्जाम के लिए मतलब एलिजिबल हो जाएंगे। अब दोस्तों कितना टाइम लगेगा, तो अगर आप deled कोर्स के दौरान सी टेट क्लियर कर लेते हैं और अगर वैकेंसी आ जाती है तो तुरंत जो है आप उसके लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं, और अगर आपका एग्जाम क्लियर हो जाता है, कट ऑफ लिस्ट में नाम आ जाता है नंबर के अकॉर्डिंग, तब आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन साल लगेगा, लेकिन वैकेंसी के ऊपर है, आता तो नहीं है ना, वैकेंसी में तीन तीन साल दो दो साल लगा देते हैं।
आप लोग खुद ही देख सकते हैं। तो ये था प्रोसेस। अब देखिए आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि आखिर फाइनल सिलेक्शन के लिए बीपीएससी प्राइमरी टीचर का जो एग्जाम होता है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या है, कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पास मार्क्स क्या है, कितने नंबर लाने होते हैं पास होने के लिए, ठीक है ना, और फाइनल सिलेक्शन के लिए कितना नंबर लाना होता है। तो देखिए बीपीएससी दोस्तों दो एग्जाम लेता है, दो पेपर लेता है। पहला होता है सामान्य अध्ययन का और दूसरा होता है लैंग्वेज का। लैंग्वेज में हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चन जो है लगभग सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आधा आधा, ठीक है। तो उसमें तो बस आपको पास होना होता है, उसमें बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना। मेन जो है ना आपका फाइनल सिलेक्शन जो है आपका सामान्य अध्ययन में जो नंबर आएगा इसी के ऊपर डिसाइड करेगा। तो इसमें 120 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 120 नंबर के पूछे जाते हैं, ठीक है ना। अब दोस्तों इसमें जो पासिंग मार्क्स रखा गया ना, सॉरी पास मार्क्स बोला जाता है, पासिंग मार्क्स नहीं बोला जाता है, ठीक है ना। जो पास मार्क्स इसमें जो निर्धारित किया गया है ये जनरल कैटेगरी के लिए 40%, मतलब बारह चौक अड़तालीस करें तो आपको 48 लाना पड़ेगा, मतलब 120 में से 48 जनरल कैटेगरी के लिए ये निर्धारित किया गया पासिंग मार्क्स, इतने पे पास है, ठीक है ना। अब दोस्तों इसमें जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, ये देखिए इसमें मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चंस तो वही लेवल रहता है, टेंथ लेवल का क्वेश्चंस पूछा जाता है मैथ का, थोड़ा ट्रिकी होता है। लेकिन साइंस, सोशल साइंस और जो करंट अफेयर, उसके बाद ईवीएस के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, ये दोस्तों बीपीएससी और यूपीएससी लेवल का क्वेश्चंस होता है। अगर दोस्तों आपने दो तीन साल अच्छे से पढ़े हैं science, social science, current affair, EVS बहुत ही डीपली, तभी आप जो है अच्छे स्कोर कर पाएंगे। लेकिन अगर आप ऊपर ऊपर से पाँच छः महीने पढ़ के चले जाते हैं तो फिर आप अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। क्योंकि दोस्तों यूपी के जो मोस्टली स्टूडेंट ने जो सिलेक्शन लिया बिहार प्राइमरी टीचर की एग्जाम में सिलेक्शन जो लिया है, वो जो स्टूडेंट थे ना वो दोस्तों बीएड वाले थे, deled वाले थे मोस्टली, और वो आज से नहीं, वो दोस्तों पाँच पाँच छः छः साल पहले से तैयारी कर रहे थे और किसी वो अदर स्कूल में पढ़ा रहे थे, वो पढ़ा रहे थे पहले से, आपने देखे होंगे वीडियोस। तो ये है इसका ट्रिक पास होने का, बस यही तरीका है। तो अभी से आपको लग जाना है, आप deled करने के दौरान ही आप स्टार्ट कर दीजिए तैयारी, क्योंकि दोनों का जो एग्जाम पैटर्न है ना, बिहार deled और बीपीएससी प्राइमरी टीचर का एग्जाम पैटर्न लगभग सेम ही है, देख लीजिए साइंस और साइंस इसी टाइप के क्वेश्चन, लेकिन सिलेबस जो मतलब बीपीएससी पूछता है बीपीएससी प्राइमरी टीचर के एग्जाम में वो आउट ऑफ होता है, मतलब अलग एडवांस लेवल का क्वेश्चन होता है। तो तैयारी आप बेसिक्स से करेंगे तभी तो आपका सिलेक्शन होगा।